अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही स्पेशल तरीके से बेसन मसाला भिंडी। ये रेसिपी जो है बहुत ही कम मसालों से और बहुत कम वक्त में बनके तैयार होती है, तो इसे आप ही नहीं आपके बच्चे भी बिल्कुल आसानी से बना लेंगे। इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो Like और Share ज़रूर करें। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। ये हमने 700 ग्राम भिंडी ली है, इन्हें हमने अच्छे से धोकर पोंछकर ये इस तरीके से लंबे और पतले पीसेस में कट कर लिया है। अब इसमें हम ये सूखे मसाले ऐड कर देंगे। यहाँ पे हमने एक चम्मच धना powder, एक चम्मच लाल मिर्च powder, आधा चम्मच चाट मसाला और आधा चम्मच हल्दी powder लिया है। ये हम इसमें ऐड कर देंगे। 150 ग्राम हमने यहाँ पर बेसन लिया है, ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे। एक चम्मच नमक और अब हम इसमें एक नींबू का रस ऐड करेंगे। तो ये हमने 700 ग्राम भिंडी ली है, उसके हिसाब से मसाले लिए हैं। अगर आप कम भिंडी बना रहे हैं तो मसाले थोड़े कम कर लें और अगर ज़्यादा बना रहे हैं तो थोड़े से बढ़ा लें आप मसालों को। ये रेसिपी जो है मैंने एक पेपर में पढ़ी थी तो मुझे बहुत अच्छी लगी, मैंने इसे ट्राई किया तो माशाल्लाह मेरे बच्चों को बहुत पसंद आई। तो इसलिए मैंने सोचा कि आज मैं आपके साथ यही रेसिपी Share करती हूँ। तो आप जब भी इसे ट्राई करें मुझे अपना फ़ीडबैक ज़रूर दें। तो इस तरीके से हम इन भिंडियों को अच्छे से प्रेशर देते हुए हाथों से मिक्स कर लेंगे। हम इन्हें एक से दो मिनट तक इसी तरीके से मिक्स करेंगे जब तक कि इसके जो मसाले हैं अच्छे से इससे चिपक नहीं जाते। तो ये देखिए इस हद तक कि हमें इन्हें मिक्स कर लेना है। अब ये अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। एक से दो मिनट का वक्त लगा है हमें इन्हें इस तरीके से मिक्स करने में। तो अब हम इन्हें साइड में रख देंगे। आप चाहें तो 10 से 15 मिनट के लिए भी इन्हें रख सकते हैं इस तरीके से। यहाँ पे हमने एक कढ़ाई ली है, इसमें हम दो बड़े चम्मच Oil ऐड करेंगे। अब इसमें हम ये एक चम्मच सौंफ और एक चम्मच ज़ीरा ऐड कर देंगे। हम इन्हें थोड़ा सा चलाएंगे और अब इसमें हम ये भिंडी ऐड कर देंगे। तो मैं जो भिंडी, इस भिंडी को जो है हाथों हाथ बना रही हूँ, मैंने इसको रखा नहीं है बिल्कुल भी रेस्ट के लिए। तो एक से दो मिनट तक हम इसको फुल फ्लेम पे पकाएंगे चलाते हुए। अब हम इसमें ये पूरी भिंडी ऐड कर देंगे। एक से दो मिनट तक हम इसे फुल फ्लेम पे चलाते हुए पकाएंगे अच्छे से।
ये देखिए, बहुत ही आसान सी रेसिपी है ये। आप इसे एक बार बनाएँगे ना तो इंशाल्लाह आप हर बार यही भिंडी बनाना पसंद करेंगे। तो एक से दो मिनट हो चुके हैं, हमने इसे चलाते हुए पकाया है। अब हम इसे तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे चलाते हुए। तो हम इसे थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहेंगे ताकि इसका बेसन जो है वो नीचे ना लगे। तो ये देखिए, तीन से चार मिनट हो चुके हैं और हमारी जो भिंडी है वो बनके बिल्कुल रेडी है। तो सिर्फ पाँच मिनट का वक्त लगा है इनको पकने में। अब हम इन्हें सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए कितनी मज़ेदार सी हमारी भिंडी बनके तैयार हुई है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
ये बनाने की ये ज़रूरत है। क्या?
तो मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो Like और Share ज़रूर करें और अभी तक मेरे चैनल को आपने Subscribe नहीं किया है तो फटाफट से मेरे चैनल को Subscribe कर लें और एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ये देखने में जितनी मज़ेदार है, खाने में उतनी ही ज़्यादा टेस्टी है। आप चाहें तो आप बच्चों को रोटी पर रख के इसका रोल भी बना के दे सकते हैं, बच्चे बड़े ही मज़े से खाएंगे इसे। तो मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे comment करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।